नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime TV. वक्त हो गया है चार बजे की चार बड़ी खबरों का। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा कल से फिर शुरू होगी। ये यात्रा यूपी के गाजियाबाद के लोनी से फिर शुरू होगी। यूपी में उनकी एक सौ तीस किलोमीटर की यात्रा तीन जिलों यानी गाजियाबाद, बागपत और शामली के ग्यारह विधानसभा क्षेत्रों से गुजरेगी। यूपी का भारतीय राजनीति में कद के हिसाब से राहुल गांधी की ये यात्रा दूसरे राज्यों की तुलना में बहुत छोटी मानी जा रही है, लेकिन जानकारों का कहना है कि इसका दूरगामी असर होगा। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता रितेश श्रीवास्तव हमसे जुड़ेंगे। रितेश, राहुल गांधी की यात्रा जिस तरह से चल रही है, अब उत्तर प्रदेश में यात्रा होगी, क्या कुछ पूरा रोड मैप तैयार किया गया है?
देखिए मयूरी, मैं बता दूं कि <clears throat> जिस तरीके से कांग्रेस भारत जोड़ो यात्रा कर रही है उसको देखकर कहीं ना कहीं ये लगा कयास लगाया जा रहा है कि इस दो हज़ार चौबीस में जो होने वाला जो चुनाव होगा उसमें कहीं ना कहीं कांग्रेस अपनी सियासी जो जमीनी जमीन जो है वो खो चुकी है। कहीं ना कहीं उनका एक जो अस्तित्व था वो कहीं कांग्रेस का कहीं ना कहीं कम होता नजर आ रहा था, जिसको लेकर के कांग्रेस के जो शीर्ष नेता है राहुल गांधी, उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा का ये शुभारंभ किया और पूरे देश में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है। तो कहीं ना कहीं ये जो यात्रा है ये उत्तर प्रदेश में भी बड़ा मामला है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में दो हज़ार चौबीस में जब चुनाव होगा लोकसभा का तो यहीं से वो प्राइम मिनिस्टर का जो गद्दी होता है जो वो तय किया जाता है। तो कुल मिलाकर ये सबसे बड़ी बात कहने वाली होगी कि उत्तर प्रदेश में जो इनकी यात्रा है वो लगभग एक सौ तीस किलोमीटर की बताई जा रही है मयूरी। तो ये भी देखा जा सकता है कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश इतना बड़ा प्रदेश है, यहाँ पर पच्चीस करोड़ की जनता है, उसके बाद एक सौ तीस किलोमीटर की यात्रा आखिर किस तरीके से राहुल गांधी ने रोड मैप तैयार किया है। फिलहाल कल यानी तीन तारीख से ये यात्रा लोनी बॉर्डर से निकलेगी और गाजियाबाद होते हुए शामली बागपत इनका ये दौरा रहेगा। इस तरीके से ये साधने का भी काम करेंगे वोटरों को और जो भारत जोड़ो यात्रा से लोगों को जोड़ने का भी काम करेंगे।
जी रितेश, देश की सबसे पुरानी पार्टी की जो खोई सियासी जमीन है उसको राहुल गांधी बचाने की कोशिश कर रहे हैं, लगातार भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, कार्यकर्ताओं में जोश भरने का भी काम कर रहे हैं। अब ये यात्रा उत्तर प्रदेश में होगी तो क्या कुछ रंग दिखाएगी उत्तर प्रदेश में ये यात्रा?
देखिए बिल्कुल पूरे भारत में जिस तरीके से दक्षिण भारत से शुरुआत हुई है इस यात्रा की, और धीरे धीरे करके अब ये आखिरी चरण में इनकी यात्रा चल रही है और लगभग एक सौ तीस किलोमीटर की यात्रा उत्तर प्रदेश में इनकी होनी है। तो भारत जोड़ो यात्रा के लिए जगह जगह इनके निमंत्रण भी जा रहे हैं। अभी इन्होंने अखिलेश यादव के अखिलेश यादव को भी निमंत्रण भेजा था कि उस यात्रा में शामिल हो।
तो इस पर अखिलेश यादव ने उन्हें धन्यवाद भी ज्ञापित किया है और सहमति जताई है कि ठीक है, आपका पत्र मुझे मिला है। लेकिन फिलहाल से राहुल गांधी ये कोशिश कर रहे हैं कि उत्तर प्रदेश को किसी तरीके से उत्तर प्रदेश की जनता को इस भारत जोड़ो यात्रा से शामिल कर सकें और उन्होंने बाकायदा एक मिस्ड कॉल नंबर और कुछ नंबर भी जारी किए गए हैं और भारत जोड़ो यात्रा से जुड़ने के लिए। हालांकि अभी जिस तरीके की जानकारी जो मिल रही है वो उत्तर प्रदेश में कल यानी तीन तारीख तीन तारीख है कल, और कल से ये यात्रा का शुभारंभ हो रहा है और भारत जोड़ो यात्रा में उत्तर प्रदेश में लगभग एक सौ तीस किलोमीटर का दायरा होगा। हालांकि इतनी बड़ी घनी आबादी वाले क्षेत्र में इतने इतने यहाँ से सांसद रहे, इतने यहाँ से विधायक रहे और इतनी कम यात्रा उनका ये करना इस तरीके से।
धन्यवाद रितेश तमाम जानकारियों के लिए। यूपी के मदरसों में आधुनिक शिक्षा व्यवस्था बहाल करने के लिए अब जल्द ही प्रदेश के सभी मदरसों में प्री प्राइमरी कक्षाएं शुरू होंगी। इसके लिए नया शेड्यूल मार्च महीने में जारी किया जाएगा। बता दें, मदरसों में प्री प्राइमरी कक्षाएं शुरू करने के लिए तैयारियां चल रही हैं। इस नई व्यवस्था के तहत अब मदरसों में बच्चों को विज्ञान, गणित आदि विषय पढ़ाए जाएंगे। इसके साथ ही मदरसों में कंप्यूटर शिक्षा भी दी जाएगी। प्री प्राइमरी कक्षाओं के लिए पाठ्यक्रम बनाने का काम भी शुरू कर दिया गया है।
मदरसे का बच्चा वन से एन सी ई आर टी किताबें पढ़ेगा, जिसके लिए उसकी पहले से तैयारी ठीक से हो सके। आजकल बच्चे छोटे उम्र में स्कूल जाना शुरू करते हैं, वैसे मदरसों में भी लगातार लोगों की ये ख्वाहिशें हैं कि छोटे बच्चे भी आते हैं, उनके लिए भी कक्षाएं संचालित करने का हमें मौका मिले। मदरसा बोर्ड ने फैसला लिया है कि आने वाले दिनों में इसका पूरा सिलेबस बना करके मदरसे के बच्चों को भी शुरू से ही दीनी शिक्षा के साथ साथ आधुनिक शिक्षा भी दी जाए और nursery, L K G, U K G उसके बाद वन से शुरू हो क्लासेज जो है। मदरसे का बच्चा वन से एन सी ई आर टी किताबें पढ़ेगा, जिसके लिए उसकी पहले से तैयारी ठीक से हो सके। आजकल बच्चे छोटे उम्र में स्कूल जाना शुरू करते हैं, वैसे मदरसों में भी लगातार लोगों की ये।
संवाददाता गौरव श्रीवास्तव हमसे जुड़ेंगे। गौरव, मदरसों को लेकर यूपी सरकार का बड़ा फैसला आया है। यूपी के सभी मदरसे आधुनिक सुविधाओं से लैस होंगे। क्या कुछ व्यवस्था होगी, क्या कुछ बदलाव होगा?
देखिए मैं भी आपको बता दूं, मदरसों पे जो आजकल हम देख रहे हैं लगातार, पहले सर्वे हुआ, सर्वे के बाद लगातार विपक्ष आरोप लगाता रहा कि सरकार मदरसों की व्यवस्थाओं से खिलवाड़ कर रही है, पर यहाँ पर बड़े सर्वे कराया गया तो सर्वे के बाद तमाम चीज़ें सामने निकल कर आई थी और ये पाया गया कि उत्तर प्रदेश में लगभग लगभग सोलह हज़ार से ज़्यादा मदरसे हैं, जिनमें पाँच सौ साठ मदरसे ऐसे हैं जिनको कि शासन से अनुदान प्राप्त है, सरकार के अनुदान प्राप्त है, और लगभग लगभग पाँच हज़ार मदरसे ऐसे हैं जिनको आंशिक अनुदान प्राप्त है।
जी
अब सरकार का सोचना यह है कि चूंकि मदरसों में केवल दीनी शिक्षा दी जाती है, दीनी शिक्षा के माध्यम से जो वहाँ छात्र पढ़ के निकलते हैं वो मौलवी बनते हैं, आलिम बनते हैं, जिनकी सैलरी बड़ी कम होती है, जिनका मानदेय बड़ा कम होता है, निश्चित रूप से कम मानदेय होता है, तो जीविका चलाने में यहाँ पर समस्या आ सकती है।
जी
तो सरकार का कहना है कि यहाँ पर अगर हम प्री प्राइमरी से व्यवस्था शुरू करेंगे, कक्षा एक से पाँच तक उनको गणित, कंप्यूटर और अंग्रेजी और विज्ञान जैसे सब्जेक्टों की शिक्षा देंगे तो कहीं ना कहीं उनका रुझान भी बढ़ेगा और आने वाले समय में वो जो विकास की मुख्य धारा में चल सकेंगे और तमाम तरह के पाठ्यक्रम जो इस समय कौशल विकास से लेकर तमाम तरह के जो नए पाठ्यक्रम है, जो ऐसे पाठ्यक्रम है जो जो बेहतर रोजगार उपलब्ध करा सकते हैं, उन पाठ्यक्रमों में जा सकेंगे और अपनी शिक्षा को यहाँ बढ़ावा दे सकेंगे। तो कहीं ना कहीं फैसला यहाँ पर सराहनीय है। इस तरह का फैसला पहले भी आना चाहिए था, क्योंकि यहाँ पर हम देख रहे हैं तमाम तरह की दीनी शिक्षा यहाँ दी जाती थी और दीनी शिक्षा से केवल मौलवी अली मदरसे के छात्र बनते थे और मदरसे के छात्रों को बेहतर करने के लिए, उनकी जीविका को बढ़ाने के लिए वो नई प्रगति में आगे जाए, नया शिक्षा स्तर उनका हो, तो यहाँ पर सरकार का फैसला आया और कहीं ना कहीं फैसला आने वाले समय में एक अच्छी एक राह खोलेगा मदरसों के छात्रों के लिए।
जी जी गौरव, पीएम मोदी का जो सपना है मुसलमानों के एक हाथ में कुरान और दूसरे हाथ में कंप्यूटर, क्या इसी पथ पर योगी सरकार चल रही है?
देखिए, पीएम मोदी का एक कहना था कि एक यहाँ पे कुरान एक हाथ से कंप्यूटर, उनका कहना शुरुआत से ही था।
जी
इसका मंतव्य केवल एक है कि अगर आप दीनी शिक्षा लेते हैं, धार्मिक शिक्षा लेते हैं तो अच्छी बात है, धार्मिक शिक्षा को हम गलत नहीं कह सकते हैं, धार्मिक शिक्षा होना भी जरूरी है, हमारी संस्कृति की पहचान, हमारे धर्म की पहचान भी जरूरी है, पर कहीं ना कहीं कंप्यूटर को जानकारी होना, विज्ञान की जानकारी होना, गणित की जानकारी होना, ये भी आपको रोजगार परक साधन उपलब्ध कराने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं।
जी
तो यहाँ पर सरकार का सोचना सही है।
जी
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इस तरह की क्रांति की बात कर चुके हैं। यहाँ पर योगी सरकार का सही समय पर बड़ा फैसला आया है, सर्वे हो चुका है, पाँच सौ साठ मदरसे वो सरकार अनुदान प्राप्त है, पाँच हजार मदरसे उनको आंशिक अनुदान प्राप्त है और बाकी अगर उस पर चंदे पर चल रहे हैं तो कहीं ना कहीं उन उनमें किसी व्यवस्था में यहाँ पर अलग नहीं कर रहा है। केवल दीनी शिक्षा के अलावा यहाँ पर एन सी ई आर टी की बुकों को पढ़ाते हुए यहाँ पर गणित, विज्ञान और कंप्यूटर की शिक्षा देना मेरे ख्याल से गलत नहीं है और शायद सरकार का इस समय बहुत बेहतर कदम इसको मानेंगे।
जी जी धन्यवाद गौरव तमाम जानकारियों के लिए।
यूपी में निकाय चुनाव से पहले ही सभी पार्टियां अपने राजनीतिक बिसात बिछाने की कोशिश कर रही हैं। इसी क्रम में आम आदमी पार्टी भी अपनी सियासी जमीन को चमकाने का भरकस प्रयास कर रही है। आम आदमी पार्टी ने सभी मुख्यालयों पर आरक्षण बचाओ लोकतंत्र बचाओ आंदोलन यात्रा निकाली। इस मकसद के साथ वो बीजेपी को घेरने की तैयारी में है। इस खबर पर हमारे संवाददाता सुहानी हमसे जुड़ेंगी। सुहानी, सभी दलों में पिछड़ों की हितैषी बनने की होड़ लगी हुई है, वहीं हम आम आदमी पार्टी आरक्षण बचाओ लोकतंत्र बचाओ आंदोलन यात्रा निकाली है, क्या कुछ पूरी जानकारी है इसको लेकर?
मैं बता जो ये हलचल मची हुई है निकाय चुनाव आरक्षण के लेके, एक दूसरे पे जो आरोप प्रत्यारोप लग रहा है कि ओबीसी आरक्षण के बिना निकाय चुनाव नहीं होगा, ये एक अलग ही मुद्दा देखा जा रहा है। जब भी चुनाव होता है एक दूसरे पर जुबानी जंग होता है, लेकिन इस बार का जो ये जंग है वो एक अलग तरीके से है ओबीसी आरक्षण को लेके।
जय
तो आपको बता दें कि ये जब से सत्ताईस दिसंबर को जब इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुनाया था कि यूपी निकाय चुनाव बिना आरक्षण के किया जाएगा, तब से सभी विपक्ष पार्टी ने बीजेपी पर हमला कर रहा है, लगातार उन पर आरोप लगा रहा है कि ये पूरा जो उनका बिसात बिछाया हुआ है, ये बीजेपी का यही मंशा था कि जो ओबीसी को हटाया जाए निकाय चुनाव से, तो ये उनकी ही पूरी चाल है और कहीं ना कहीं इसमें उनकी पूरी गड़बड़ी है। आपको बता दें कि आज आम आदमी पार्टी के जो जो प्रदेश वो है सांसद है राज्यसभा के संजय सिंह, उन्होंने लगातार बैठक कर रहे हैं और आज उन्होंने आंदोलन भी किया, लोकतंत्र बचाओ आरक्षण बचाओ।
जय
तो इस तरह के तमाम जो विपक्ष दल हैं अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं इसमें ओबीसी आरक्षण के लेके। आपको बता दें कि जो सपा है वो भी अब जो इलाहाबाद हाईकोर्ट की फैसला सुनते ही सुप्रीम कोर्ट में याचिकाएं दाखिल किए हैं, तो ये अब सात जनवरी को उस पर सुनवाई भी, चार जनवरी को उस पर सुनवाई भी होगा। अब तो देखते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो अब ओबीसी आरक्षण को लेकर अपना क्या फैसला सुनाता है।
जी सुहानी, जैसा अभी आपने कहा ओबीसी आरक्षण को लेकर लगातार योगी सरकार को विपक्षी दल घेरते हुए नजर आ रहे हैं, तो क्या वाकई योगी सरकार से ओबीसी आरक्षण को लेकर चूक हुई है या फिर कोई और ही कहानी है?
जी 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 नहीं, मैं आपको बता दें कि ओबीसी आरक्षण का जब इलाहाबाद हाई कोर्ट से फैसला आया तभी से डिप्टी सी एम का बयान आया था। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि जब ने जब से हमने ये फैसला सुना तभी से हमने एक आयोग गठन किया। उस आयोग के जो अध्यक्ष होंगे वो राम अवतार सिंह हैं और उन्हें जो छः महीने इनका पूरा ये कार्यक्रम चलेगा, उसके बाद ओबीसी आरक्षण अपना रिपोर्ट कार्ड देगी और उसके बाद जो जो इलाहाबाद हाईकोर्ट में ये पूरा मामला दिया जाएगा। उसके बाद देखा जाएगा कि जो निर्वाचन आयोग और इलाहाबाद हाईकोर्ट क्या उस पर फैसला सुनाती है। तो ये चूक तो नहीं कहा जाएगा, लेकिन जो विपक्ष दल है वो कहीं ना कहीं आरोप लगाते हैं। जब भी चुनाव आता है वो जो अपना जुबानी जंग होता है या, लेकिन ये जो जंग हो रहा है इस बार राजनीतिक गलियारों में, ये एक अलग तरह से देखा जा रहा है।
जी
लेकिन अपना जो भाजपा भी है वो भी पूरी तरह से अपनी तैयारी कोशिश कर रही है कि कहीं ना कहीं हम ये जो निकाय चुनाव है वो ओ बी सी आरक्षण के साथ ही कराएं और उन्होंने इसके लिए एक आयोग भी गठित किया है जो कि छह मंथ का ये पूरा कार्यक्रम है उसमें।
जी धन्यवाद सुहानी तमाम जानकारियों के लिए। यूपी सरकार बावन हजार ग्रामीण महिलाओं को नए साल पर नौकरी का तोहफा देने की तैयारी में है। राज्य के बाल विकास पुष्टाहार विभाग की ओर से आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों के बावन हजार रिक्त पदों पर शासनादेश जल्द जारी कर सकती है। इस खबर पर हमारे संवाददाता गौरव हमसे जुड़ेंगे। गौरव, योगी सरकार बावन हजार ग्रामीण महिलाओं को नौकरी देने की तैयारी में है।
ये बिल्कुल यहाँ पर मयूरी बहुत सही समय पर सही फैसला यहाँ पर आया है, क्योंकि अगर भर्ती की बात करें तो उन्नीस से मामला लटका, कोरोना के चलते भर्ती नहीं हो पाई, तो उसका ये मामला इक्कीस में गया, उसके बाईस में गया, क्या भर्ती होगी।
जी
पर यहाँ पर नए साल दो हज़ार तेईस में योगी सरकार का बहुत बड़ा फैसला है कि जल्द ही बावन हजार आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की भर्ती के लिए यहाँ पर शासनादेश जारी हो सकता है। और निश्चित रूप से इस मामले से व्यवस्थाएं सुधरेगी, क्योंकि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की महत्वपूर्ण भूमिका होती है और जब वो ग्रामीण महिलाओं को यहाँ रोजगार मिलेगा तो कहीं ना कहीं उनका जीविका का साधन भी बनेगा और जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं या तमाम तरह की सेवाएं होती है आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों के माध्यम से बनती है। अब बात करें आशा बहुओं के माध्यम से भी, आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों के माध्यम से ही समाज सरकार की तमाम तरह की योजनाएं होती है, उससे भी जनता को कैसे लाभान्वित कराना है, ग्रामीण तबके को कैसे लाभान्वित कराना है, इनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है।
जी
और सही समय पर यहाँ पर बेहतर फैसला आया, क्योंकि लगातार विपक्ष सरकार पर यहाँ पर आरोप लगा रहा था कि यहाँ पर रोजगार सृजन नहीं हो रहा है, शासनादेश नहीं होता है, भर्तियां नहीं होती है, और बहुत सही समय पे यह फैसला आया है। और प्रदेश की आधी आबादी यानी महिलाओं के लिए योगी सरकार का बड़ा फैसला, खासतौर पर ग्रामीण महिलाएं इससे लाभान्वित होगी। तो ग्रामीण महिलाओं के लिए यहाँ पर बावन हजार भर्तियों का फैसला आया है और फैसला शासनादेश कब जारी होता है वह बड़ी यहाँ पर एक प्रश्न रहेगा, क्योंकि ये अगर भर्ती की बात करें मयूरी तो उन्नीस, इक्कीस, बाईस तीन साल ये चलती रही है।
जी
फिलहाल अभी ये सुनने में आया, जानकारी बता रही है कि सरकार जल्दी इस पर फैसला शासनादेश जारी करेगी। कहीं ना कहीं इस भर्ती के माध्यम से ग्रामीण विकास भी बेहतर होगा, इसके जो ग्रामीण तबके की जो महिला है उनको रोजगार भी मिलेगा और ग्रामीण जो तबका है जो अब तक अगर सरकारी तमाम योजनाओं से वंचित रह जाता है उनको सरकारी तमाम योजनाओं से लाभ भी मिलेगा और कहीं ना कहीं विपक्ष में करारा जवाब भी होगा जो लगातार सरकार पर आरोप लगाता रहता है कि सरकार रोजगार सृजन के कार्यक्रम नहीं करती है, भर्ती नहीं कराती है और केवल चुनावी मोड में रहती है।
जी जी गौरव, ये जो बावन हजार रिक्त पदों पर भर्तियां होंगी, इसकी क्या कुछ प्रक्रिया होगी?
देखिए, प्रक्रिया यहाँ पर आवेदन, ऑनलाइन आवेदन मांगे जाएंगे, उसके आवेदन भरने के बाद फिर यहाँ पर इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के बाद जो प्रक्रिया है उसके लिस्टिंग यहाँ पर जारी होगी और उसी के प्रक्रिया के तहत यहाँ पर इनका मूल्यांकन किया जाएगा और जो जो गांव है उनमें किन किन ब्लॉकों में व्यवस्था होगी, किन किन खंडों में व्यवस्था होगी, ये देखने वाली बात यहाँ पर मयूरी होगी।
जी
क्योंकि यहाँ पर बावन हज़ार भर्ती जरूर हुई है, बड़ी भर्ती यहाँ पर रहेगी, बड़ा आवेदन व्यवस्था रहेगी, लगभग लगभग डेढ़ महीने की तो आवेदन आवेदन प्रक्रिया यहाँ पर रहेगी।
जी
आवेदन होने के बाद फिर यहाँ पर जो प्रक्रिया शुरू होगी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं, पहले अगर हम बात करें तो पहले जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का पद होता था वो संविदा पर होता, परमानेंट नहीं होता था। जो मुख्य सेविका सुपरवाइजर का पद ही यहाँ पर ऐसे होते थे जो कि सरकारी होते थे और जो आंगनबाड़ी कार्यकर्तियाँ होती हैं उनको यहाँ पर टेम्परेरी रोल पर रख लिया जाता था। पर यहाँ पर सरकार की व्यवस्था है वो आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को अच्छे मानदेय के साथ और अच्छी व्यवस्थाओं के साथ यहाँ पर आवेदन कराएंगे भी, स्वीकार भी कराएंगे और बेहतर मानदेय की व्यवस्था आने वाले समय में यूपी सरकार द्वारा रहेगी।
जी गौरव, ये नौकरियां जिस भी ग्राम सभा में निकलेंगी, क्या सिर्फ वहीं की महिलाएं इसमें आवेदन कर सकती हैं या बाहर की भी महिलाएं?
देखिए, ऐसा होता है, अगर हम बात करें तो महिलाओं के लिए यहाँ पर एक व्यवस्था जरूर रहती है कि जो आसपास का एरिया होता है, पचास किलोमीटर का रेडियस का जो एरिया होता है, वहाँ पर नौकरी व्यवस्था की जाती है और कोशिश ये की जाती है कि जो महिला जहाँ की उसी ज़िले में उसको नौकरी दे दी जाए, उसी आसपास के क्षेत्र में, आसपास के ब्लॉक में या आसपास के खंड में उसको नौकरी दे दी जाए।
जी जी
फिलहाल जो प्रक्रिया वो ऐसी ही है, अब तक जो प्रक्रिया हुई है उसके तहत आसपास के उसी गाँव के क्षेत्र में ही नौकरी दी जाती है। हो सकता है कि अगर आप एक गाँव की है और दूसरा गाँव अगर आपसे तीन या पाँच किलोमीटर दूर है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो ग्रामीण अंचल ऐसा बसा हुआ है, एक गाँव से दूसरे गाँव की सीमा जुड़ी रहती है, तो कहीं ना कहीं दूसरे गांव में भी मिल सकती है, आपको अपने गांव में ही मिल सकती है, पर फिर अपने गांव की स्थिति यहाँ पर नहीं होती है, आपको आसपास के जो ग्रामीण अंचल होता है वहाँ पर आपको नौकरी मिल जाती है।
जी धन्यवाद गौरव तमाम जानकारियों के लिए। चार बजे की चार बड़ी खबरों में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए prime TV के साथ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।